अस्सलाम अलेकुम स्टुडेंट्स, हाव आर यू, भॉप यू आर फाइन, आयमे इस्लामे टिचर मिस्राभियक लिए, नौ स्टार्ट दर लिडिंग सुरह इन फाल, सबसे पहले मैं आपको सुरह इन फाल के बारे बताना चाहूंगे, कि सुरह इन फाल पारा नबर नाइन म आज मैं आपको सबसे पहले सी आयत नमबर एक का तर्जमा बताऊंगी, और उसके बाद मैं आपको इसके अलफाज मायने लिखांगी, उसका आपको पापी में राइट करेंगे, सुरह इन फाल में घजव बदर का जिकरे और माले खनिमत के बारे में पूछा जा रहा है, च असलिहु जाता बेनिकुम वाटि लिखांगी, उसका तर्जमा है, ए मुहम्मस लिखांगी, तुम से माले खनिमत के बारे में तरियाफ करते हैं, कि क्या हुकम है, कहे दो माले खनिमत और उसके रसूल का माले, तो खुदा से डरो और आपस में सुला रखो, और अगर इमान लगता हूँ, तो खुदा और उसके रसूल के हुकम पर चलो, या आयत नमबर एक का आपको मैंने अर्जमा भी बता दिये, और अर्वी बता दिये, अब इसको आपको अलफाज माईने अपनी कौपी में राइट करने हैं, मैं आपको इसके अलफाज माईने बताते हैं, चल सवाल करना, अनिल अन्फाल माले गन, अन के माईने बारे में हैं, अन्फाल केते हैं माले गनीमत के, अनिल अन्फाल माले गनीमत के बारे में, कुल कह दीजिए, अल्ला अल्लह से, वा और, वा जहां भी आएगा, और के नहीं आएगा, अल्रसूल रसूल के लिए, फत्तकु आपस में डर जाओ आपस में डर जाओ अगर तुम मुमिनीन मुमिन हो चाहिए यह सब में आपको बता दिया है इस कमर तर्जुमे में जो आपने पढ़ा है वो सब यही है वो सब सब सवाल करते है माल गनीमत के बारे में तो अल्ला ताला कह रहे हैं कि कहे दीजिया है मालِ गनीमत और अगर तुम आपस में सुलह रखते हो तो अगर तुम मुमिन हो तुम आपस में सुलह रखते हो आज तक कर यही यह काम है आपको कॉपी में राइट करना है अब बाकी आइंदा में करऊंगी जब तक कि ने लगने, अल्लाह आफिस